आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, the question is elements are removed. ये देखो removed dash dash have brought. तो इस सेंटेंस को इस इस जो ब्लैंक दी गई है इसके अंदर, इस ब्लैंक में हमको इन चारों इस चार ऑप्शंस में से चुनकर एक लिखना है। तो सबसे पहली बात तो ये इस ब्लैंक के बारे में हम बात कर लेंगे। तो इस पैराग्राफ में क्या कहा गया है कि new civilization can not be built. New new civilization का निर्माण उस वक्त तक नहीं हो सकता जब तक विनाशकारी तत्वों को उखाड़कर फेंक नहीं दिया जाता। ऐसे तत्वों को उखाड़कर फेंक नहीं दिया जाता जिन्होंने civilisation का विनाश किया है, जिन्होंने, ठीक है, शब्द जिन्होंने है तो वो एक्चुअली हमको ऐसा शब्द तलाश करना है इनमें से जिसकी मीनिंग होते हैं जिन्होंने। तो सबसे पहला जो शब्द है that is what, ठीक है, व्हाट इसके मीनिंग कभी-कभी व्हाट के मीनिंग क्या होते हैं, लेकिन अगर ये सेंटेंस के दरमियान में आता है तो उसके मीनिंग होते हैं जो। जैसा कि फॉर एग्जांपल मैं कहूँगा कि I don't know what you say, I don't know what you say, I don't know what you say, ये एक सेंटेंस है। तो यहाँ पे मैं, मुझे पता नहीं जो, जो कुछ तुम कहते हो, जो कुछ तुम कह रहे हो, यहाँ पे इसकी मीनिंग जो होते हैं या जिन्होंने या जो होते हैं होते हैं, लेकिन यू से ये what you से ये क्या है, नाउन क्लॉज है। तो जब ये नाउन क्लॉज का हिस्सा होता है या इसके बाद अगर नाउन होता है तभी उसके मीनिंग मीनिंग जो निकल सकते हैं, अन्यथा इसके मीनिंग क्या होते हैं। और हमको चाहिए ऐसा शब्द जिसके मायने होते हैं जिन्होंने civilisation का विनाश किया है, ऐसा अर्थ निकलने वाला हो, तो ये व्हाट ये सही नहीं होता है। दूसरा शब्द देखते हैं when. When when के मीनिंग होते हैं कब। हमको क्या चाहिए, जिन्होंने civilisation का विनाश किया है ऐसे तत्वों को उखाड़ के फेंकना चाहिए। तो व्हेन के मीनिंग तो कब होते हैं, तो ये भी नहीं हो, ये भी नहीं होगा। एक्चुअली ये सारे के सारे जब सेंटेंस के दरमियान में आते हैं तो ये कंजक्शन कहलाते हैं। इसके मीनिंग कब और जब होते हैं। अगर ये व्हेन है सेंटेंस के शुरू में आएगा तो इसके मीनिंग कब होंगे, लेकिन सेंटेंस के दरमियान में आएगा तो उसकी मीनिंग जब होंगे। तो ये जब भी अगर हम इसके मीनिंग निकालते हैं तो ये सही नहीं होता है, मीनिंगफुल सेंटेंस नहीं बनता है। उसके बाद में चौथे नंबर का सेंटेंस देखते हैं, चौथे नंबर का ऑप्शन देखते हैं, that's where.
वेयर यानी कहाँ, या फिर जब सेंटेंस के दरमियान आता होता है तो उसकी मीनिंग होती है जहाँ, तो यानी जिस जगह पर। तो ये वेयर को अगर हम यहाँ पे यूज करेंगे ना तो ऐसा हो जाएगा वो sentence, elements are removed where have brought the civilisation to crash, मतलब जिन्होंने विनाश किया है civilisation का। तो ये सेंटेंस भी मीनिंगफुल नहीं बन रहा है। तो अगर हम वहाँ पे, अ, वेल विच लगाते हैं, विच, तो विच के मीनिंग होते हैं, अगर ये सेंटेंस के दरमियान में होता है तो उसके इसका मीनिंग होता है जो, और या इसके बाद में आने वाली चीजें, ये अगर किसी प्लूरल थिंग से रिलेटेड है तो जिन्होंने, इसका मतलब होता है। तो अन-, अविश विनाशकारी तत्वों को उखाड़ को, जिन्हों, अ, उन तत्वों को उखाड़ कर फेंकना चाहिए जिन्होंने विनाश किया है civilisation का, ऐसा मतलब हो रहा है। तो ये विच के मतलब सही साबित होता है। विच अगर हम यूज कर सकते हैं, अगर विच हम यूज करते हैं तो हमारा सेंटेंस सही बनता है, और इसीलिए हम इसी को सिलेक्ट करेंगे, which that is correct answer. Thank you.
Class 6-12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।